और इस वक्ती बड़ी खबर कोरोना को लेकर उत्रप्रदेश में सरकार का एक बड़ा आदेश सामने आया है हर रवीबार को यूपी में सापताहिक बंदी का आदेश अब जारी किया गया है आपात कालीन सेवा इस वीच संचालित रहेंगी ऐसा सरकार की तरफ से कहा गया है भरण पोसर भट्ता के पात्र लोगों की एक बार फिर सूची बनाई जाएगी और लोगों को उनको खाने पीने की चीज़ें मोहिया करवाई जाएगी इससे संकेत ये भी मिलता है कि आने वाले वक्त में अगर इस्थितियां बिगरी तो पूर्ण रूप से लोगडाउन उत्तर प्रदेश में लगाया जा सकता है मुख्यमंत्री योगी ने अफसरों को इस मामले को लेकर सख्त आदेश दे दिये हैं जरूरत मंदों को राशन उपलब्द करवाने के आदेश दिये गए हैं और सरकार का कहना है कि जो भी जरूरत मंद होंगे उन्हें राशन सरकार की तरफ से उपलब्द करवाया जाएगा बिना मास्क पहली बार पकड़े जाने पर एक हजार रुपे का जुर्माना लगेगा ऐसा सरकार की तरफ से आदेश दिया गया है और दूसरी बार बिना मास्क पकड़े जाने पर दस हजार का जुर्माना लगाया जाएगा ऐसा सूत्रों की तरफ से कहा जा रहा है सरकार ने निजी हॉस्पिटल को कोविड हॉस्पिटल बनाए जाने के सख्त आदेश दिये हैं इस वक्त की है बड़ी खबर उत्रप्रदेश से कोरोना को लेकर सरकार का बड़ा आदेश सामने आया है हर अविवार को यूपी में अब साफ्ताहिक बंदी रहेगी आपात कारिन सेवाय संचालित रहेंगी भरण कोसर भट्ता के पात्र लोगों की सूजी बनाई जाएगी वक्त मंत्री ने इसके लिए सख्त आदेश दिये है